हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Jaipur traders club में। दोस्तों आज डेट है थर्टी मई ऑफ 2022। ओके दोस्तों, टाइम हो रहा है ऑलमोस्ट 9:47 हो चुके हैं। आज हमें यहाँ Nifty50 एंड बैंक निफ्टी में अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग हमें देखने को मिली है। अभी यहाँ पर मैंने कुछ लेवल्स ड्रॉ किए हुए हैं। अगर मैं इसको बैंक निफ्टी को आवरली टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ तो दोस्तों ये यहाँ पर बैंक निफ्टी के लिए मेजर रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता है ये वाला येलो कलर का जोन। ओके, तो हम यहाँ पर हमारा सिंपल प्लान ऑफ एक्शन रहेगा। अगर यहाँ से रिजेक्शन फेस करता है, डाउन साइड में हमें ब्रेकडाउन देता है, तो हम यहाँ से शॉर्टिंग साइड के लिए प्लान करेंगे। मोस्ट प्रोबेबिलिटी है दोस्तों, जिस हिसाब से मार्केट यहाँ से बैक टू बैक रैली करते जा रहा है तो एक छोटा रिट्रेसमेंट आ सकता है यहाँ से 200, 250, 300 पॉइंट के आसपास का। तो हम उस पार्ट को यहाँ पर ग्रैब करने का ट्राई करेंगे आज के ट्रेडिंग सेशंस में। ओके, दूसरा है हम लोगों का इसमें थॉट्स क्या है दोस्तों कि हमारी थ्योरी क्या है, अगर बैंक निफ्टी इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर जाता है तो फिर हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। तो अभी यहाँ से साढ़े तीन सौ पॉइंट ऑलरेडी अच्छा खासा गैप अप खुला हुआ है, तो यहाँ से और कितनी रैली कर सकता है ऑलमोस्ट यहाँ से अगर हम देख के चलते हैं तो ये है यहाँ पर वन एट्टी टू हंड्रेड का लेवल, तो यानी सात सौ आठ सौ पॉइंट की एक दिन की रैली हो जाएगी। तो यहाँ जो इसका बूस्टर है यहीं ख़त्म हो जाएगा बैंक निफ्टी का, तो इससे ज़्यादा रैली करने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम होती है। तो हम क्या प्लान करेंगे, सिंपल सिंपल ये प्लान करेंगे कि यहाँ हमें जो ब्रेकडाउन मिलेगा, हो सकता है बैंक निफ्टी यहाँ से ब्रेकडाउन के बाद में ये जो यहाँ पर ये जो जोन है, ओके, यहाँ से गैप अप हुआ है, इस गैप को फिल करने के लिए आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर प्रीवियस हिस्ट्री में जैसे सपोर्ट लेवल था, तो अब इस सपोर्ट लेवल को यहाँ से इसने जैसे एज ए रेजिस्टेंस जैसे एक्ट कर रहा था, तो अब यहाँ से ब्रेक हुआ है। ब्रेक करने के बाद में अगेन यहाँ से मार्केट इस सपोर्ट लेवल को रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है। तो इस थ्योरी के हिसाब से मैं यहाँ से शॉर्टिंग साइड के लिए प्लान करूँगा। अगर छोटे टाइम फ्रेम पर देखते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें ऑलरेडी ब्रेकडाउन देखने को मिल चुका है यहाँ पर ये, ओके। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जैसे इस ब्रेकडाउन के नीचे यहाँ से एक मिनट दो मिनट सस्टेन करता है मार्केट, इस ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करने आता है, तो फिर मैं यहाँ से अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कराऊंगा फ्यूचर में। ओके, क्योंकि यहाँ पर दो थ्योरी बन रही है, एक तो हमें यहाँ ब्रेकडाउन मिल रहा है, दूसरा यहाँ पर ये अच्छा खासा रूम हम लोगों को एज एन टारगेट मिल सकता है। तो अभी फ़िलहाल हम लोगों को यहाँ पर ब्रेकडाउन मिला हुआ है, अब हम वेट कर रहे हैं थोड़ा रिट्रेसमेंट का। अगर बैंक निफ्टी इस लेवल के आसपास अगेन आता है तो 970 के आसपास, तो मैं यहाँ से एज एन फ्यूचर में अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट करा देता हूँ, देन आप लोगों को मैं अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स, यहाँ से हम लोगों के शॉर्टिंग की एंट्री एग्जीक्यूट हो चुकी है, ये हमें मिली है इस वाले कैंडल पर, यहाँ से 3609 के लेवल पर हम लोगों को एंट्री मिली है। 36,009 का लेवल है हम लोगों का, इसमें ये वाला लेवल, ओके, इस लेवल पर हम लोगों को यहाँ पर एंट्री मिली है। टारगेट एंड स्टॉप लॉस क्या रहेगा, स्टॉप लॉस दोस्तों आज के हाई से ऊपर का मैं अपना स्टॉप लॉस प्लान कर रहा हूँ। ओके, थोड़ा रूम देके रखेंगे, हाई से थोड़ा रूम।
टारगेट क्या रहेगा? टारगेट सिंपल दोस्तों, अगर हम यहाँ पर NiftyBank को बड़े टाइम फ्रेम पर देखते हैं, ओके, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर या जो भी है आवले टाइम फ्रेम पर, तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी जो है दोस्तों, अगर फिबो का लेवल लगा कर देखते हैं रिसेंट हिस्ट्री के हिसाब से आज का हाई, तो कहीं ना कहीं 23.6% के लेवल के आसपास का यहाँ से हम लोगों को रिट्रेसमेंट दिखा सकता है, जो कि बैठ रहा है यहाँ से 300 पॉइंट। लेकिन हम क्या करेंगे, इतना बड़ा टारगेट यहाँ नहीं लेंगे एज एन इंट्राडे, हम यहाँ से इसका हाफ लेके चल लेते हैं, हाफ से थोड़ा कम। ओके, तो ये बैठ रहा है यहाँ पर 160 पॉइंट के आसपास का एज पर इंडेक्स, यानी एज पर इंडेक्स 35,800 का लेवल बैठ रहा है। अगर हम इसको फ्यूचर के हिसाब से देखते हैं तो फ्यूचर के हिसाब से हम लोगों का यहाँ पर हम देखते हैं इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर, ओके, यहाँ हम लगा करके देखते हैं फिबो का लेवल रिसेंट रैली का एंड हाई का। ओके, तो इस हिसाब से हम लोगों को यहाँ पर जो रैली देखने को मिल सकती है, एंट्री हम लोगों की यहाँ पर, ठीक है, तो इस रेजिस्टेंस जोन का हम टारगेट प्लान कर सकते हैं, यानी 660 से पहले पहले का, ठीक है। तो इतना बड़ा टारगेट हमें नहीं चाहिए, हमें एज इंट्राडे हम 120 130 के आसपास का हम टारगेट प्लान कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम रिस्की नहीं लेंगे। तो क्या करता हूँ दोस्तों, मैं यहाँ पर 874 के आसपास का मैं अपना टारगेट प्लान कर देता हूँ। ओके, आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर। ओके, तो ट्रेडर्स इसमें हम लोगों का टारगेट रहेगा इसमें 874 के आसपास का, ठीक है, तो ये हमारा टारगेट रहेगा, ठीक है। तो 871 का मेरा इसमें टारगेट रहेगा एंड स्टॉप लॉस क्या रहेगा, स्टॉप लॉस रहेगा 36,136 का मेरा इसमें स्टॉप लॉस रहेगा। रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो जो बैठ रहा है यहाँ पर दोस्तों ऑलमोस्ट वन रेशियो वन के आसपास बैठ रहा है। हम लोगों के पास जो रूम है दोस्तों, टारगेट रूम बहुत बड़ा है, बट लेकिन हम इतना बड़ा टारगेट यहाँ एक्सपेक्ट नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट ऑलरेडी बुलिश है। मैं यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट वाले पार्ट को ग्रैब करने का ट्राई कर रहा हूँ। ओके, तो वेट करते हैं, जैसे भी होता है हम लोगों का टारगेट स्टॉप लॉस जो भी होता है मैं आप लोगों के साथ में अपडेट करता हूं और एंड ऑफ the video में आप लोगों के साथ में फाइनल सेटअप भी डिस्कस करता हूं। ट्रेडर्स, एक अच्छा स्पाइक अप साइड में बाइंग साइड के लिए यहाँ पर ये ऐसा ब्रेकआउट दिया हुआ है। यहाँ पर बायर्स को ट्रैप करने के लिए, हो सकता है बायर्स को ट्रैप करने के लिए ग्रीन कैंडल बनी हुई है और यहाँ से अगेन मार्केट देखिए रिजेक्शन फेस करते हुए डाउन साइड में आ रहा है। ओके, अगर हम देखते हैं तो देखिए इसने जो रिसेंट जो कैंडल बनी ग्रीन, इसको यहाँ पर एनगल्फ कर लिया है, तो कहीं ना कहीं अब मार्केट का जो मूड लग रहा है दोस्तों यहाँ से डाउन साइड आने का लग रहा है, ठीक है ना। ये जो ग्रीन कैंडल बनी है दोस्तों यहाँ से सिंपल, यहाँ से सिर्फ और सिर्फ बायर्स को अट्रैक्ट करने के लिए बनी हुई है। यहाँ पर बायर्स का यहाँ पर अब एंट्री दिलाई जाएगी, then उसके बाद में सब लोगों के जनरल लोगों के जो स्टॉप लॉसेज होंगे इस जोन के आसपास होंगे, तो वो सबके स्टॉप लॉसेस हिट करने के हिसाब से बैंक निफ्टी यहाँ से नीचे की साइड में आ सकता है। और अगर एक बार ये इस जोन को ब्रेक करता है, इसका नीचे सस्टेन करता है, तो हमें यहाँ पर अपना टारगेट मिलेगा। और साथ के साथ में अगर इस जोन को टच करता है तो हम क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस जो है वो भी ट्रेल करके रखेंगे। तो अभी यहाँ पर मैं सिर्फ ये जो ग्रीन कैंडल है, ये जो ब्रेकआउट यहाँ पर मिला है हम लोगों को, ये ब्रेकआउट या ये वाला ब्रेकआउट, इसको मैं एज एन ट्रैप कंसिडर कर रहा हूँ अभी के हिसाब से। ओके, अगर इसको ऊपर जाना है तो यहाँ पर अगेन इसको यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखाने के बाद में then upside upside में जा सकता है। बट लेकिन अभी यहाँ पर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मार्केट का भी डाउन साइड का ही है, कितना आ सकता है वो बात की बात है, लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ से हो सकता है और 150 पॉइंट की रैली कर दे डाउन साइड में, अपने टारगेट तक भले ही नहीं आए बट लेकिन अप टू इस जोन के आसपास तक मार्केट आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर जिन्होंने बाई किया होगा सबने आज के लो के हिसाब से 10-20 पॉइंट का यहाँ पर बफर दे करके स्टॉप लॉस प्लान किया होगा, तो सबका स्टॉप लॉस यहाँ हिट करने के लिए आज बैंक निफ्टी डाउन साइड में आ सकता है। Okay, hope for the best, हमें हमारा टारगेट भी मिलेगा। वेट करेंगे दोस्तों प्रॉपर टारगेट के लिए। जिस हिसाब से अगर ये इस जोन को यहाँ पर जो येलो वाला बॉटम का जोन है इसको अगर टच करता है तो हम अपना स्टॉप लॉस जो उसको भी ट्रेल करके रख देंगे। अभी करंटली मार्केट चल रहा है, हमारी कॉस्ट के आसपास आया था अभी और हमें यहाँ पर लॉस चल रहा है टेन टू ट्वेल्व पॉइंट के आसपास का। वेट करते हैं दोस्तों, वेट करते हैं, hope for the best. Traders, bank Nifty के लिए जो जोन है ये क्रूशियल सपोर्ट जोन है। बैंक निफ्टी बार बार इस जोन के आसपास आ रहा है, यहाँ से सपोर्ट ले रहा है, अब जा रहा है इस लेवल के आसपास आ रहा है, सपोर्ट ले रहा है, अब जा रहा है इस लेवल के आसपास अगेन आ रहा है, सपोर्ट ले रहा है। तो ये कहीं ना कहीं ये वाला जो जोन है, हमारा एंट्री जो वाला जो जोन है, इस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ जहाँ से हमारी एंट्री हुई है, ये लेवल कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के जैसे एक्ट कर रहा है दोस्तों। तो ये देख सकते हो आप यहाँ पर मल्टीपल टाइम पे इस जोन ने यहाँ पर रिटेस्ट किया हुआ है और मल्टीपल टाइम पे ही यहाँ से इसने सपोर्ट लिया है जहाँ से हमारी एंट्री हुई है। अगर एक बार ये वाला जो जोन है ब्रेक होता है तो फिर डेफिनेटली हम लोगों को ये लेवल और इससे के नीचे के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। ट्रेडर्स, जैसा कि यहाँ देखिए अभी इसने रिसेंटली हाई लगाया है यहाँ पर 36,132.75 और इसका हाई देखते हैं तो ये देखिए डे हाई भी सेम है। तो यहाँ पर हम लोगों का जो एसएल था दोस्तों 136 का एसएल है, जो यहाँ पर हम लोगों का एसएल जो है 3.25 से यानी कि सवा तीन पॉइंट से हम लोगों का स्टॉप लॉस ट्रिगर होने से बच चुका है। Then उसके बाद में देखिए यहाँ से अच्छा खासा रिजेक्शन सेल ऑफ देखने को मिल रहा है। अगेन ये सपोर्ट जोन के आसपास बैंक निफ्टी आया हुआ है। तो अगर एक बार अब ये जोन जो हम लोगों का एंट्री लेवल वाला जोन है ये ब्रेक होता है तो फिर डेफिनेटली यहाँ से हमें अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है NiftyBank में। और कहीं ना कहीं अगर Nifty50 को देखते हैं तो देखिए दोस्तों Nifty50 में भी कहीं ना कहीं अब यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल सकता है, जिस हिसाब से यहाँ पर कंसोलिडेशन दिखा रहा है। ओके, तो अभी यहाँ पर जो ब्रेकडाउन का मैं वेट कर रहा हूँ, यहाँ पर ब्रेकडाउन तो दिया हुआ ऑलरेडी, यहाँ Nifty50 में भी ये वाला ब्रेकडाउन आया हुआ है। Then उसके बाद में इसको रिटेस्ट के बाद में यहाँ से डाउनफॉल भी देखने को मिला हुआ है। तो अभी करंटली चल रहा है मार्केट यहाँ से हमारी कॉस्ट से 20 पॉइंट के आसपास ऊपर, तो हमें यहाँ 21.25 पॉइंट के आसपास का लॉस चल रहा है। ओके, तो इस टाइम यहाँ पर जो हाई लगा था that time मैं यहाँ पर अपना लंच ले रहा था, तो उस टाइम मैं ये लाइव रिकॉर्ड नहीं कर पाया, बट लेकिन ठीक है, अपडेट है कि यहाँ पर इसने रिसेंट हाई लगाया। यहाँ हम लोगों का स्टॉप लॉस सवा तीन पॉइंट से हिट होने से रह चुका है। Okay, hope for the best. अब अगर बैंक निफ्टी हमारे एंट्री लेवल को डाउन साइड में ब्रेक करता है तो फिर हम ये जो हम लोगों का जो stop step stop loss trail करने का जो जोन है, इसकी जगह अब हम इस जोन के आसपास से अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर लेंगे, यानी कि हमारे कॉस्ट से नीचे आता है तो फिर हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे। कहाँ रख देंगे, जो हम लोगों ने जोन डिसाइड किया था उसी लेवल के आसपास का, यानी छत्तीस हज़ार एक सौ के लेवल के आसपास हम अपना स्टॉप लॉस रखने वाले हैं। ट्रेडर्स, जैसा कि यहाँ हम लोगों ने प्लान किया था कि अगर अब बैंक निफ्टी इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है तो हम अपना स्टॉप लॉस जो वो ट्रेल करके रखेंगे इस लेवल के आसपास। ओके, तो हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा thirty six thousand one zero two के लेवल का। एंड करंटली मार्केट ने भी यहाँ पर डिप लगाया है 942 का। ओके, 942 का इसने डिप लगाया था। एंड यहाँ पर अब मैं सबसे पहले अपना स्टॉप लॉस जो वो ट्रेल कर देता हूँ। तो ट्रेडर्स, अभी बैंक निफ्टी आया हुआ है, यहाँ पर हमें प्रॉफिट चल रहा है ऑलमोस्ट यहाँ से 100 पॉइंट के आसपास का। इसने रिसेंटली लो लगाया है यहाँ पर 906 का, एंड हम लोगों का टारगेट है इसमें 871 का। तो अभी इसने लो लगाया, उस हिसाब से यहाँ पर अपना टारगेट भी डेफिनेटली अचीव होगा। होप फॉर the best. अगर यहाँ तक आया, अब इस मार्केट ने यहाँ तक आ चुका है तो अब मैं अपना स्टॉप लॉस जो है दोस्तों अब अपनी कॉस्ट के आसपास रखने वाला हूँ। अब कॉस्ट टू कॉस्ट हम लोगों की इसमें रिस्क रहेगी, कोई हम यहाँ पर बड़ी रिस्क नहीं रखेंगे। ऑलमोस्ट यहाँ से जैसे हिसाब से हम देख रहे हैं कि हम इस लेवल के आसपास के रिस्क रख सकते हैं, तो इससे हम लोगों का 20 पॉइंट की रिस्क रहेगी, ज़्यादा रिस्क नहीं रहेगी। तो अब अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके हम रखने वाले हैं इस लेवल के आसपास ही। दोस्तों यहाँ अभी बैंक निफ्टी ने लो लगाया है, देखिए पैंतीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर का, यानी कि ऑलमोस्ट यहाँ से 6 पॉइंट से हम लोगों का जो टारगेट है वो हिट होने से पेंडिंग रह चुका है। चार्ट में वो लेवल यहाँ दिखा नहीं रहा है, बट लेकिन यहाँ जो देखिए इंडेक्स के हिसाब से यहाँ जो लो लगा है अभी डे का लो वो लगा है यहाँ पर पैंतीस आठ सौ सतहत्तर का। अभी 881 पे आया हुआ है। होप फॉर the best, देखे जाएगा अपना टारगेट। अभी इसने न्यू लो लगाया है। ट्रेडर्स यहाँ देखिए अगेन लो लगा है 870.85 का, यानी कि 0.85 से यहाँ हम लोगों का टारगेट हिट होने से पेंडिंग रह चुका है। चार्ट में यहाँ ग्लिच है, चार्ट के हिसाब से यहाँ पर अभी इसने लो लगाया है ओनली इस लेवल ने लो लगाया है यहाँ पर 889 का, जबकि एच पर यहाँ पर जो रिसेंट जो डेटा है डे लो का वो हो चुका है यहाँ पर 871 का। होप फॉर the best, अपना टारगेट है अचीव होगा, डेफिनेटली अचीव होगा। हाँ, हम लोगों का टारगेट अचीव हो चुका है। हम लोगों ने यहाँ पर बुक किया 138 पॉइंट का टारगेट। ओके, तो सेटअप क्या था वो मैं आप लोगों को डिस्कस करता हूँ। उससे पहले मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपनी ये पोस्ट अपडेट कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ टेलीग्राम पे मैंने पोस्ट डाल दी है और यहाँ अब हम डिस्कस करते हैं हम लोगों का सेटअप। ओके, तो सेटअप के लिए आते हैं हम लोग इंडेक्स के चार्ट पर। तो अगर इंडेक्स को यहाँ बैंक निफ्टी को आवरली टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ तो यहाँ देखिए ऑलरेडी मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है, इसको मैं आपको री एक्सप्लेन कर देता हूँ।
दोस्तों यहाँ पर मैंने मॉर्निंग में जैसे आप लोगों को मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया हुआ कि ये एक बैंक निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता है ये वाला जोन। तो एग्जैक्टली मार्केट ने वैसा ही किया। यहाँ पर मैंने यहाँ पर वेट किया कि बैंक निफ्टी अगर यहाँ से रिजेक्शन फेस करता है और छोटे टाइम फ्रेम पर हम लोगों को यहाँ से ब्रेकडाउन देता है तो हम शॉर्ट करेंगे। तो पहला रीज़न क्या हो गया, ये रेजिस्टेंस जोन से मार्केट का रेजिस्टेंस फेस करना। ओके, अकेला यही रीजन नहीं है यहाँ से हम लोगों को रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई करने का। सेकंड रीजन क्या है, यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को फिबो का लेवल प्लॉट करके दिखाता हूँ रिसेंट जहाँ से मार्केट ने डाउन रैली शुरू की, तो ये देखिए एग्जैक्ट 61.8% का ये जो यहाँ से रिजेक्शन जोन जो बैठ रहा है यहाँ पर, ये देखिए एग्जैक्ट 61.8% का यहाँ पर रिजेक्शन जोन बैठ रहा है। तो ये देखिए मार्केट ने इसी लेवल के आसपास से रिजेक्शन फेस किया हुआ और फिर यहाँ से अच्छा खासा फॉल हमें देखने को मिला। तो हम लोगों के यहाँ पर दो रीजन क्या हो जाते हैं, पहला रीजन 61.8% का फिबो का यहाँ से रिजेक्शन लेवल, दूसरा यहाँ से ये जो मैंने जोन ड्रॉ किया था यहाँ से प्रीवियस हिस्ट्री में ये सपोर्ट के जैसे एक्ट कर रहा था यहाँ पर, अब बैंक निफ्टी ने इसको ब्रेक किया तो अब then again इसको रिटेस्ट करने आया है, तो इसको वन टाइम में यहाँ से ब्रेक नहीं करेगा, ब्रेक इसको यहाँ टेस्ट करने के बाद में थोड़ा रिट्रेसमेंट दिखाएगा, then उसके बाद में यहाँ से अगेन इसको ब्रेक करते हुए अप रैली कंटिन्यू कर सकता है। तो सेकंड थ्योरी हम लोगों की क्या थी, ये जो प्रीवियस हिस्ट्री का जो सपोर्ट लेवल है अब यहाँ से बैंक निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता है, और जैसे हमारी थ्योरी थी वैसे ही यहाँ पर मार्केट ने किया। ओके, then उसके बाद में मैंने यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर एनालिसिस करने के बाद में छोटे टाइम फ्रेम पर मैंने क्या वेट किया, वेट किया मैंने यहाँ से अपॉर्चुनिटी का। ओके, अगर बैंक निफ्टी को छोटे टाइम फ्रेम पर दिखाता हूँ तो ये देखिए हम लोगों को ब्रेकडाउन मिला था 949 की कैंडल पर, ये हम लोगों को ब्रेकडाउन मिला था। ब्रेकडाउन के बाद में मैंने यहाँ पर दोस्तों वेट किया रिट्रेसमेंट का, रिट्रेसमेंट के बाद में मैंने 951 की कैंडल पर अपने ट्रेड को यहाँ पर एग्जीक्यूट कराया था। ओके, आ, हम देख लेते हैं किस कैंडल पर टाइमिंग क्या है इस वाले कैंडल की, 951। ओके, एग्जैक्ट 951 के लेवल पर मैंने यहाँ अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कराया और then simple मैंने अपना टारगेट एंड स्टॉप लॉस जो प्लान किया था आपने वीडियो में देख ही लिया होगा। तो यहाँ से हम लोगों की इंपॉर्टेंट चीज़ सीखने को मिली है। आज के दिन हम लोगों ने ट्रेड ली थी 951 पर, ट्रेड कंप्लीट हुई है हम लोगों की ऑलमोस्ट यहाँ से बारह बज के बीस मिनट के आसपास या सवा बारह बजे के आसपास। तो हम लोग ऑलमोस्ट यहाँ से सवा दो घंटे के आसपास इस ट्रेड में फंसे रहे। तो क्या हमारा सेटअप ने हमें अपना टारगेट दिया? बिल्कुल नहीं। ओके, सेटअप हमारा परफेक्ट था, उस हिसाब से हमारी एंट्री भी परफेक्ट थी, बट लेकिन आज मार्केट क्या हो गया दोस्तों, साइडवेज हो गया, कंसोलिडेट रहा था। Then यहाँ से बैंक निफ्टी ने इसको अपसाइड में ब्रेक करने का ट्राई किया, यहाँ से बायर्स को अट्रैक्ट किया अगेन। Then उसके बाद में सबके स्टॉप लॉस हिट करने के हिसाब से बैंक निफ्टी यहाँ से डाउन साइड में आया। तो अल्टीमेटली हम लोगों ने यहाँ क्या सीखा कि आज के दिन हम लोगों ने यहाँ जो हमारा टारगेट अचीव हुआ है वो हमारे सेटअप से कहीं ज़्यादा हमारे टारगेट और स्टॉप लॉस से मिला है। यानी कि हम लोगों का जो स्टॉप लॉस था एक्चुअली ये देखिए यहाँ इसने हाई लगाया कितने का, यहाँ पर इंडेक्स ने हाई लगाया था यहाँ पर छत्तीस जीरो तिरासी का, वहीं फ्यूचर का हाई है यहाँ पर ये देखिए छत्तीस हज़ार एक सौ बत्तीस पॉइंट पचहत्तर का। और हम लोगों का स्टॉप लॉस क्या था यहाँ पर thirty six thousand one thirty six का एग्जैक्ट। तो यहाँ से सब तीन सवा तीन पॉइंट से हम लोगों का जो स्टॉप लॉस था वो यहाँ से हिट होने से रह चुका था। तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आज हमें जो ये टारगेट मिला है ये हमारे सेटअप से कहीं ज़्यादा हमारे स्टॉप लॉस से मिला। हम लोगों ने स्टॉप लॉस प्लान किया था एकदम परफेक्ट लेवल का। ओके, किस हिसाब से, यहाँ जनरल लोगों के जो स्टॉप लॉसेस पड़ेंगे वहाँ से हम लोगों ने रूम दिया और रूम भी हम लोगों ने देखिए हमारा इसको या हमारे प्रीवियस एक्सपीरियंस के हिसाब से हम लोगों ने जो यहाँ टारगेट पर स्टॉप लॉस प्लान किया था उसी हिसाब से बैंक निफ्टी ने उसी से पहले पहले यहाँ से रिजेक्शन फेस किया और ये देखिए अच्छा खासा हमें फॉल मिला। और अपना टारगेट भी प्लान देखो, टारगेट भी मैंने आप लोगों को फिबो का लेवल प्लान करके उस हिसाब से प्लान करके अपना टारगेट प्लान किया और एग्जैक्ट अपना टारगेट यहाँ से हिट करने के बाद में देखिए मार्केट अगेन यहाँ से अपसाइड में रैली कर रहा है। तो लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, आज हमने जो टारगेट अचीव किया है वो हमारे smart stop loss and smart target जो हमने प्लान किया था उस वजह से हम लोगों को अपना टारगेट अचीव हुआ है, नहीं कि हम लोगों को इस सेटअप ने दिया। क्योंकि सेटअप वर्क करता तो ऑलमोस्ट यहाँ से इस लेवल के आसपास से बैंक निफ्टी को नीचे आना था तो आ, वो आया नहीं। और then उसके बाद में देखिए मार्केट ने अप रैली की और हम लोगों का स्टॉप लॉस जो है वो तीन पॉइंट से लगभग तीन पॉइंट के आसपास से ट्रिगर होने से रह चुका था। Then उसके बाद में यहाँ से हमारा टारगेट अचीव हुआ है। तो दोस्तों सेटअप क्या था, सेटअप सिंपल था, क्या कि यहाँ से हम लोगों का 61.8% का रिजेक्शन लेवल, प्रीवियस हिस्ट्री में जो सपोर्ट लेवल था अब यहाँ से रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट करना और छोटे टाइम फ्रेम पर हम लोगों को यहाँ से ब्रेकडाउन। तो सिंपल इन तीन रीजंस की वजह से मैंने यहाँ से यहाँ से शॉर्ट किया और एक हेल्दी प्रॉफिट बुक किया 138 पॉइंट का। ओके दोस्तों, I hope आप लोगों को मैं सेटअप एक्सप्लेन कर पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you दोस्तों।